गुड आफ्टरनून मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं कि सभी लोग मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। प्यारे विद्यार्थियों, मैं आपका स्वागत करता हूं SSC Climax में। तो प्यारे विद्यार्थियों, जैसा कि आपको पता है कि कंप्यूटर की हमारी जो क्लासेस हैं लगातार चल रही हैं और कंप्यूटर में एक महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में डिस्कशन कर रहा हूं, इंटरनेट। इंटरनेट जिसका फुल फॉर्म इंटरकनेक्टेड नेटवर्क होता है। और आपको पता है कि आज जो मेरा वीडियो आप लोग देख पा रहे हैं इंटरनेट के माध्यम से ही संभव हो पा रहा है और यहाँ से एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं इंटरनेट से। तो आइए हम लोग इसको कंटिन्यू करते हैं। आज के टॉप, आज का जो मेरा टॉपिक है जिसका नाम है, आपको पता है, ट्रांसमिशन मीडिया है। अगर आपको नहीं पता है तो पिछला वीडियो देखिएगा, वहाँ पर कुछ चीज़ें मैंने आपको बताया है। हाँ शिखा जी, आपका स्वागत है, गुड आफ्टरनून। ठीक है, चलिए आइए हम लोग शुरुआत करते हैं अपने क्लास की। देखिए, शुरुआत करने से पहले यहाँ पर एक लाइन है। देखिए, समय और मेहनत का सही इस्तेमाल ही सफलता का सूत्र है। अगर सही समय पर और सही दिशा में आप मेहनत करते हैं, अगर आप किसी चीज़ को 100% देते हैं तो याद रखिएगा उसका भी आपको 100% मिलने वाला है ना, उसका भी आपको क्या करना है, 100% आपको मिलने वाला है। इसलिए कोई भी कोई भी टारगेट है उस पर 100% फोकस करो। सफलता एक दिन में नहीं मिलती है, लेकिन एक दिन जरूर मिलती है। लेकिन उसके लिए पहले यहाँ पे मेरा 14 को एग्ज़ाम है ट्रिपल सी का, आ, क्या प्लीज़, हाँ देखिए यहाँ पे ट्रिपल सी का जो एग्ज़ाम है तो वहाँ पे जो मैं पढ़ा रहा हूँ वहाँ पर भी क्वेश्चन यहाँ से बन, बनते हैं। बस उसके लिए थोड़ा सा और एक्स्ट्रा आपको पढ़ लेना है, ठीक है। कोई बुक वगैरह ट्रिपल सी का हो तो कुछ क्वेश्चन वगैरह सॉल्व कर लीजिएगा, आराम से निकल जाएगा ट्रिपल सी। तो यहाँ पर ध्यान देंगे तो यहाँ पे समय और मेहनत का सही इस्तेमाल ही सफलता का एक सूत्र है। तो आइए हम लोग समय रहते हुए मेहनत करते हैं और अपने जो टॉपिक हम लोगों का जो टॉपिक है इस पर हम लोग काम करेंगे। जो टॉपिक आज हमारा है, जिसको जो टॉपिक हमको आज पढ़ना है उसका नाम है ट्रांसमिशन मीडिया। क्या नाम है? Transmission media. Transmission media या इसी को हम लोग कम्युनिकेशन मीडिया भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Communication media. और इंटरनेट में ये टॉपिक आपको समझना है, कम्युनिकेशन मीडिया क्या है या ट्रांसमिशन मीडिया क्या है।
ट्रांसमिशन मीडिया या इसी को कम्युनिकेशन मीडिया बोलते हैं। तो आप लोगों को ध्यान से देखना है, मैं आज क्या ये समझाने वाला हूं आपको, एक नया टॉपिक है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांसमिशन मीडिया और या इसी को कम्युनिकेशन मीडिया बोलते हैं। सबसे पहले बात यह है, ट्रांसमिशन मीडिया जो होता है इसके कितने भाग होते हैं, तो दो भाग होते हैं। एक होता है गाइडेड मीडिया और एक होता है अनगाइडेड मीडिया। इसके दो भाग होते हैं, एक होता है गाइडेड मीडिया और दूसरा कौन सा होता है, अनगाइडेड मीडिया होता है। तो अगर मैं बात करूं गाइडेड मीडिया की, किसके भैया गाइडेड मीडिया में, तो यहाँ पे गाइडेड मीडिया, गाइडेड मीडिया क्या हो जाएगा, गाइडेड मीडिया हो जाएगा। गाइडेड मीडिया क्या हो जाएगा, गाइडेड मीडिया हो जाएगा। और दूसरा हो जाएगा अनगाइडेड मीडिया। क्या हो जाएगा, अनगाइडेड मीडिया। गाइडेड मीडिया क्या होता है, जिसमें तार का प्रयोग करके डाटा का ट्रांसफर किया जाता है, उसे हम लोग गाइडेड मीडिया बोलते हैं। अनगाइडेड मीडिया जिसमें तार विहीन हो, यानी बिना तार के माध्यम से डाटा ट्रांसफर हो। जैसे हम लोग फोन पर जब बातें करते हैं तो वहां पर क्या तार हम लोग लगाते हैं, नहीं लगाते हैं। वहां पर जो नॉर्मली हम लोग बात करते हैं बिना तार के, यानी तार विहीन जो होता है डाटा का ट्रांसफर होता है। तो यहाँ पर गाइडेड मीडिया जिसमें तार का प्रयोग हो, जिसमें वायर का प्रयोग हो, जिसमें वायर का प्रयोग हो, और दूसरा क्या हो जाएगा अनगाइडेड मीडिया, जो तार विहीन हो, जो तार विहीन हो, यानी जिसमें तार का बिना प्रयोग किए डाटा का ट्रांसफर किया जाता है, उसे हम लोग अनगाइडेड मीडिया बोलते हैं। अगर मैं बात करूं कि गाइडेड मीडिया में, अगर मैं बात करूं, हाँ बिल्कुल शिखा जी, गाइडेड और अनगाइडेड हो जाएगा, ठीक है। यहां पर पहला जो आपका हो जाएगा गाइडेड मीडिया में, सबसे पहला हो जाएगा जिसको हम लोग बोलते हैं ट्विस्टेड पेयर वायर। क्या होगा, ट्विस्टेड पेयर वायर होगा। तो याद रख लीजिएगा, पहला जो है twisted pair wire, twisted pair wire जो है क्या हो जाएगा, पहला हमारा गाइडेड मीडिया का एग्जाम्पल हो जाएगा। दूसरा है जिसको हम लोग बोलते हैं, दूसरा जो मीडिया है जिसको हम लोग बोलेंगे कोएक्सियल केबल। क्या होता है भैया दूसरा, दूसरा जिसका नाम है कोएक्सियल केबल। क्या हो जाएगा, कोएक्सियल केबल। कोएक्सियल केबल यानी ये भी तार होता है जिसके द्वारा डाटा जो है ट्रांसफर किया जाता है। और ये आपको पता है ये फिजिकल वायर होते हैं। क्या होते हैं? फिजिकल वायर होते हैं, यानी इनको हम लोग पकड़ सकते हैं, इसको तोड़ भी सकते हैं, मतलब तोड़ने का मतलब काट पीट सकते हैं इस तार को। तीसरा जो आपका हो जाएगा, तीसरा जो आपका इसमें गाइडेड मीडिया में एग्जाम्पल होगा जिसको हम लोग बोलते हैं ऑप्टिकल फाइबर वायर। क्या होता है? Optical fibre, optical fibre wire. तो सबसे पहले यहाँ पर आपको देखना है, ये जो मैं आपको लिखाया हूँ तीन, यहाँ पर इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि गाइडेड मीडिया के एग्जाम्पल हो जाएंगे। गाइडेड मीडिया जिसमें तार का प्रयोग करके डाटा ट्रांसफर किया जाता है उसे गाइडेड मीडिया बोलते हैं। गाइडेड मीडिया में कौन हो जाएगा? ट्विस्टेड पेयर वायर हो जाएगा। अब ट्विस्टेड पेयर वायर होता कैसे, दिखता कैसे है, ये सारी चीजें अभी मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा ना, थोड़ा सा आप सब्र रखेंगे। दूसरा होगा कोएक्सियल केबल और तीसरा हो जाएगा ऑप्टिकल फाइबर वायर। आ जाते हैं हम लोग अनगाइडेड मीडिया पर। अनगाइडेड मीडिया यानी जिसमें वेव का प्रयोग करके डाटा का ट्रांसफर किया जाता है, जिसमें जो है तरंग के माध्यम से डाटा ट्रांसफर किए जाते हैं, या ऐसे आप बोल सकते हैं कि जिनमें तार का प्रयोग नहीं किया जाएगा, जो तार विहीन होंगे और फिर भी डाटा ट्रांसफर यहाँ पे हम लोग कर सकते हैं। जैसे आप, मैंने बताया कि आप जब मोबाइल से बात करते हैं, जिस व्यक्ति से आप बात करते हैं क्या उसके पास कोई तार खींच के लेके जाते हैं? नहीं लेके जाते हैं ना, तो वहां पर वेव काम करता है ना, तो रेडियो वेव। तो सबसे पहला गाइडेड मीडिया, अनगाइडेड मीडिया में सबसे पहला हो जाएगा रेडियो वेव। क्या हो जाएगा? रेडियो वेव हो जाएगा। रेडियो वेव की अगर मैं बात करूं, किसकी भैया रेडियो वेव की बात करूं मैं, तो रेडियो वेव कैसा वेव है तो आपको मैं बताऊंगा। ये हमारे स्मार्टफोन में जो वेव है रेडियो वेव जनरेट करेगा। तो अभी इसके बारे में, रेडियो वेव के बारे में जानकारी हम लोग अच्छे से लेंगे, पहले नाम जानते हैं। दूसरा कौन सा हो जाएगा? दूसरा है infrared wave. Infrared wave, infrared wave हो जाएगा। तीसरा हो जाएगा माइक्रोवेव, माइक्रोवेव। और कहीं कहीं पर देखेंगे सैटेलाइट कम्युनिकेशन भी इसी के अंतर्गत दिया जाता है, सैटेलाइट कम्युनिकेशन। इसी को, सैटेलाइट कम्युनिकेशन को भी किसमें रख देंगे? अनगाइडेड मीडिया में रख देंगे, सैटेलाइट कम्युनिकेशन। ये जो आप देख रहे हैं ये किसके एग्जाम्पल हैं, तो आप जवाब देंगे भैया ये सब एग्जाम्पल गाइडेड मीडिया के हैं। गाइडेड मीडिया का मतलब आप लोग समझ, अनगाइडेड का मतलब ये होगा बिना तार के माध्यम से डाटा ट्रांसफर। क्या? बिना तार के माध्यम से डाटा ट्रांसफर यहाँ पे होता है। तो आइए हम लोग ध्यान से देखेंगे इसको ना।
चलिए अब इसी के बारे में हमको जो है डिटेल से पढ़ना है एक एक मीडिया के बारे में। तो सबसे पहले आइए हम लोग यहाँ पे ध्यान देंगे ट्रांसमिशन मीडिया या इसी को हम लोग जो है कम्युनिकेशन मीडिया बोलते हैं। आइए मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर देखिए इंटरनेट में अगर मैं यहाँ पे भी आपको एक पीडीएफ भी दिलवा दूंगा, यहाँ पर भी ये मेंशन है सारी चीज़ें। यहाँ पर देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ ट्रांसमिशन मीडिया या कम्युनिकेशन मीडिया, तो ये दो प्रकार के होते हैं। एक गाइडेड होगा जिसमें वायर का प्रयोग किया जाएगा जो वायर्ड होता है, और दूसरा अनगाइडेड होता है जो क्या हो जाएगा यहाँ पर वायरलेस होता है यानी तारविहीन होता है। जो चीज़ें मैंने लिखा था वही चीज़ यहाँ पर भी आपको दिख जाएगा। यहाँ पर कोएक्सियल केबल, फाइबर ऑप्टिक्स और ट्विस्टेड है, और radio wave, microwave, infrared wave और सैटेलाइट कम्युनिकेशन है। यहाँ पर एक पिक्चर भी आपको मैंने यहाँ पे गूगल से डाउनलोड करके दिखाया है, ताकि इसको भी आपके पास अभी मैं सेंड करवा दूंगा, तो इसको भी आप लोग देख लीजिएगा ना। यहाँ पे सुनेर जी गुड आफ्टरनून, ठीक है। चलिए यहाँ पर आ जाइए, हम लोग बात करते हैं। वही चीज यहाँ पर भी है, twisted pair wire, coaxial cable, fibre optic wire और रेडियो वेव, माइक्रोवेव, सारी चीजें यहाँ पर मेंशन है। अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे सबसे पहले ट्विस्टेड पेयर वायर के बारे में। किसके बारे में भैया? ट्विस्टेड पेयर वायर। पहला जो हमारा हेडिंग होगा twisted pair wire, twisted pair wire, twisted pair wire. देखिए पेयर का मतलब होता है जोड़ा और ट्विस्ट का मतलब होता है एक दूसरे से लिपटे हुए या एक दूसरे से क्या होगा, गुमटे हुए होगा ना, एक दूसरे से गुमटे हुए हो जाएगा। आइए मैं थोड़ा सा आपको दिखा देता हूं, थोड़ा सा आपको यहाँ पर ध्यान देना है ट्विस्टेड पेयर दिखता कैसे है ना। कई लोग ट्विस्टेड पेयर वायर देखे नहीं होंगे, तो मैं चाहता हूं कि वो ट्विस्टेड पेयर का यहाँ पर ध्यान से देख लें कैसे होता है। हालांकि बहुत ही क्या होता है, यहाँ पर ध्यान देंगे ओएस के, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बहुत ही यूजेबल है ये, हम लोग ज़्यादातर घर के कार्यों में इसका प्रयोग करते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने लिखा ट्विस्टेड पेयर वायर, बताइएगा आप जवाब दीजिएगा देखे हैं कि नहीं देखे। ट्विस्टेड पेयर, पेयर केबल या वायर बोल सकते हैं। जैसे आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ इमेजेस आपको दिख जाएंगे ना। यहाँ पर कुछ इमेज आपको मैं यहाँ पे क्लियर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जो वायर है ट्विस्टेड पेयर केबल, या यहाँ पर देखेंगे आप लोग, यहाँ पर देखिए ट्विस्टेड पेयर वायर, देखिए यही केबल है, यहाँ पर आपको जूम में थोड़ा सा कर देता हूं ताकि आपको दिख जाए। देखिए जो केबल है एक दूसरे में ट्विस्टेड हैं। ट्विस्टेड का मतलब एक दूसरे में गुमटे हुए हैं या लिपटे हुए हैं, आप ऐसे बोल सकते हैं। तो ये वायर जो आपको सामने दिख रहा है यही ट्विस्टेड पेयर वायर है, जिसका यूज हम लोग ज्यादातर देखेंगे घरों, घर के इक्विपमेंट के कार्यों में यूज करते हैं ना, घर के कार्यों में इसका यूज हमको ज्यादा देखने को मिलता है। तो एक दूसरे से लिपटे हुए होते हैं, इसी को हम लोग ट्विस्टेड पेयर वायर बोलते हैं। और ये सस्ता वायर होता है ना, अगर देखा जाए मार्केट में थोड़ा सा सस्ता वायर आता है। अगर मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँ, यहाँ पर देखिए इमेज आपको दिख रहा होगा। ट्विस्टेड पेयर वायर को हम लोग जो है ईथरनेट केबल के नाम से भी जानते हैं। इसी को क्या बोलते हैं, ईथरनेट केबल भी इसका नाम रख सकते हैं, ईथरनेट केबल, ईथरनेट केबल, या इसी को हम लोग लैन केबल भी बोलते हैं। लैन का मतलब होता है local area network. Local area network के लिए यानी सीमित एरिया में नेटवर्क को स्टेब्लिश करवाने के लिए प्रश्न पूछा जाता है लोकल एरिया नेटवर्क के बारे में। तो सीमित एरिया में नेटवर्क को स्टेब्लिश करवाने के लिए लैन नेटवर्क का यूज किया जाता है। और लैन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क होता है, और फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है। और मैंने बताया था लैन जो होता है 100 मीटर से लेकर 2.5 किलोमीटर के रेंज में काम करता है। इसे ईथरनेट केबल के नाम से भी जानते हैं। और यहाँ पर देखिए यह कॉपर वायर होता है, कोई जरूरी नहीं कॉपर के साथ साथ एल्युमिनियम का भी हो सकता है, लेकिन ज्यादातर कॉपर ही यूज किए जाते हैं। ज्यादातर किसका यूज किया जाता है, कॉपर का ही यूज किया जाता है। तो यहाँ पर कॉपर वायर होता है, और भी हो सकता है कॉपर के साथ क्या हो सकता है, एल्युमिनियम का भी हो सकता है ना, वैसे तो चांदी का भी हो सकता है क्योंकि चांदी तो अच्छा सुचालक माना जाता है, लेकिन यहाँ पर कॉपर वायर ही ज्यादातर यूज किए जाते हैं ट्विस्टेड पेयर वायर में। इसके बाद हमारा है एक जो होते हैं तार एक दूसरे से लिपटे हुए होते हैं, आपने अपने घरों में देखा होगा, जरूर देखा होगा, और सस्ता केबल आता है। और ये क्या होता है, ट्विस्टेड पेयर वायर की अगर मैं बात करूं, यह सस्ता केबल होता है। सस्ता मतलब आप समझ सकते हैं इसकी जो प्राइस होती है कम होती है, यह सस्ता वायर आता है, सस्ता केबल होता है। इसका मतलब मैं बताना चाहूंगा आपको कि मार्केट में जो भी वायर होते हैं सबसे तो ये सस्ता ही होता है। और इसका यूज कहाँ पे होता था, आज अगर देखें तो इसका यूज हालांकि थोड़ा सा कम दिख, दिखता है, लेकिन इसका यूज पहले जो है यहाँ पर ध्यान देंगे पुरानी टेलीफोन्स लाइन को जोड़ने में किया जाता था, लाइन में भी प्रयोग किए जाते थे, हालांकि आज भी इसका लाइन में यूज किया जा रहा है। तो यहाँ पर आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। ट्विस्टेड पेयर वायर सस्ता वायर होता है, इसको हम लोग लाइन वायर या ईथरनेट वायर के नाम से या ईथरनेट केबल के नाम से जानते हैं। यह कॉपर वायर से जो है इसका जो एलिमेंट होता है, मैं आपको यहाँ पे पिक्चर बना के दिखा दूं। यहाँ पर देखिए वायर इसी प्रकार से होगा, देखिए इस प्रकार से आपको दिख जाएगा और इसी में से जो है वायर निकले होंगे इस प्रकार से, और यहाँ से देखेंगे इस प्रकार से जो है, इस प्रकार से आपको वायर लिपटे हुए दिख जाएंगे ना। ऊपर ये जो है इंसुलेटर होता है, इंसुलेटर, इंसुलेटर जो होगा ये प्लास्टिक का होता है, प्लास्टिक का होगा ये ना। और यहाँ पर जो ये रेड कलर में और येलो कलर में दिख रहा है, यहाँ पर एक जो है आपको यहाँ पे इस प्रकार से जो है थोड़ा सा मैं पतला बनाना चाहूंगा, इसमें से जो है हमको क्या निकालना है, इसमें से जो है पतले पतले दो वायर निकले रहेंगे ना। ये जो पतले पतले वायर निकले रहते हैं कंडक्टर का काम करता है। किसका काम करेगा? कंडक्टर होता है। कंडक्टर का मतलब क्या होता है? सुचालक ना, या सुचालक होगा, कंडक्टर होगा, जो कि किसका होता है? कॉपर का होगा। कॉपर का भी हो सकता है, एल्युमिनियम का भी हो सकता है ना। तो ज्यादातर हालांकि कॉपर ही यूज किया जाता है। और यहाँ पर देखेंगे इस प्रकार से ट्विस्टेड पेयर वायर होते हैं, एक दूसरे से लिपटे हुए होते हैं। मेरी बात को समझ गए? चलिए इसके बाद, इसके बाद हमारा दूसरा जो आता है जिसको हम लोग कोएक्सियल केबल के नाम से भी जानते हैं, इसको भी आपको याद कर लेना है। नाम केवल आप याद कर लीजिए क्योंकि कैटेगराइज करने के लिए पूछा जाता है इनमें से कौन सा ट्रांसमिशन मीडिया में गाइडेड मीडिया का उदाहरण है, कौन सा अनगाइडेड मीडिया का उदाहरण है। तो उदाहरण आपको याद कर लेना है। क्या कर लेना भैया? उदाहरण याद कर लेना है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे, कोएक्सियल केबल का प्रयोग अधिकतर टीवी केबल में करते हैं। देखिए आपको देखेंगे यहाँ पर कोएक्सियल केबल दिख रहा है। वैसे मार्केट में आपने देखा होगा कोएक्सियल केबल आपके जो है घर में डिश टीवी वगैरह को कनेक्ट करवाने में यूज किया जाता है। मैं यहाँ पे कोएक्सियल केबल की थोड़ा सा और एग्जांपल दिखा देता हूँ ना। कोएक्सियल केबल यहाँ पर देखिए, कोएक्सियल केबल आपने देखा होगा इस प्रकार से एक सिंगल वायर होता है और इसी वायर में यहाँ पर देखेंगे, थोड़ा सा मैं पिक्चर आपको दिखा देता हूँ। आजकल तो इसके नए नए टेक्नोलॉजी, नए नए वर्जन्स बनने, बनना शुरू हो गए हैं मार्केट में। देखिए कोएक्सियल केबल यही है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस इमेज को ओपन करता हूँ। ये तो लगाने वाला दिखा रहा है, वो इमेज को नहीं दिखा रहा। चलिए यहाँ पे आप देख लिए होंगे, यहाँ पे कोएक्सियल केबल यही है। थोड़ा सा ये जूम नहीं हो पा रहा है।
यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए कोएक्सियल केबल यहाँ पे दिख रहा होगा। इसमें देखेंगे कोएक्सियल केबल में एक केबल वायर निकला होता है ना, जबकि ट्विस्टेड पेयर में देखेंगे दो रहता है। जबकि यहाँ पर जो कोएक्सियल केबल होता है इसमें देखेंगे इस प्रकार से आपका वायर निकला होगा और यहाँ पे केवल एक सिंगल वायर जो है निकला रहता है। क्या होता है भैया, सिंगल एक वायर निकला रहता है, जिसको हम लोग कॉपर वायर बोलते हैं, जिससे डाटा ट्रांसफर होता है, जिससे क्या होता है, डाटा ट्रांसफर होता है। तो यहाँ पर आ, मैं आपको बताना चाहूंगा, यहाँ पर देखिए एक ये वाला पिक्चर है, इसको दिखा देते हैं आपको। ये वाला देखिए, यहाँ पर देखिए कॉपर वायर हो गया, सेंटर कोर जिसे हम लोग बोलते हैं। ऊपर एक प्लास्टिक जैकेट लगा होता है, काफी मजबूत होता है क्योंकि इसको धूप में बरसात में रहना पड़ता है ना। आप देखेंगे डिश टीवी जो आपका छत पे लगता है, तो इसीलिए जो है यहाँ पे जो प्लास्टिक का जैकेट काफी मजबूत लगाया जाता है। इसके अंदर जो है मेटालिक शील्ड होता है जो कि कॉपर मेश के नाम से जाना जाता है, और electric insulator, die electric insulator होता है जो कि प्लास्टिक का सफेद कलर का आपको दिखेगा। उसके बाद उसमें से जो है एक हमारा कॉपर का सेंटर कोर निकला होता है, इसी को हम लोग जो है कंडक्टर बोलेंगे, आप लोग यानी सुचालक बोलेंगे। तो यही चीज यहाँ पे देखेंगे, यही हमारा होता है कंडक्टर, जिसमें कंडक्टर सुचालक या बोल सकते हैं या कंडक्टर होता है, जिसमें जो है डाटा ट्रांसफर होता है। तो इस प्रकार से देखेंगे सिंगल वायर होता है, यानी एक ही वायर होता है जो सेटअप बॉक्स में देखेंगे लगाया जाता है। हाँ, टीवी में यूज होता है शिखर जी, बिल्कुल ये वाला टीवी में यूज होता है, डिश टीवी में। कहाँ पे इसका यूज होता है, डिश टीवी में। तो कोएक्सियल केबल का प्रयोग अधिकतर केबल टीवी में होता है। कोएक्सियल केबल जो होता है एनालॉग और डिजिटल दोनों सिग्नल में बदलने के लिए प्रयोग किया जाता है इस केबल का। और इसका डाटा रेट जो होता है 10 एमबीपीएस नियरली अबाउट ये है ना, लगभग 10 एमबीपीएस होता है। एमबीपीएस का मतलब हो जाएगा मेगाबाइट्स पर सेकेंड। क्या हो जाएगा, मेगाबाइट्स पर सेकेंड, मेगाबाइट्स और क्या हो जाएगा पर सेकेंड जो है इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। तो डाटा रेट आपको यहाँ पे 10 एमबीपीएस आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो इसलिए आप लोग देख लीजिएगा कोएक्सियल केबल, कोएक्सियल केबल का प्रयोग अधिकतर केबल टीवी में होता है। दूसरा पॉइंट है कोएक्सियल केबल एनालॉग और डिजिटल दोनों सिग्नल के लिए प्रयोग होता है और इसका डाटा रेट जो है 10 एमबीपीएस नियरली अबाउट होता है। और इसका यूज आपको पता है कि डिश टीवी या टीवी में यूज किया जाता है। तो यहाँ पर इसको आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो आपका आएगा जिसको हम लोग बोलेंगे फाइबर ऑप्टिकल वायर, सबसे महंगा सबसे अच्छा। और मैंने बताया था इसको जब इंटरनेट शुरुआत किया था तभी इसका जिक्र किया था, किसका, ऑप्टिकल फाइबर केबल, या इसको हम लोग प्रकाशीय तंतु केबल के नाम से जानते हैं। तो इसके बारे में मैंने पहले भी बताया था, ये काफी महंगा होता है, महंगा वायर होता है और सबसे अच्छा वायर भी माना जाता है।
यह टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन यहाँ पे लिखा है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन यानी पूर्ण प्रा-, आंतरिक परावर्तन पर जो है सिद्धांत पर कार्य करता है। अगर मैं बात करूं इसकी बनावट की तो आपको यहाँ पर देख रहा, देख रहे होंगे काफी सील्डेड है और काफी जो है यहाँ पर देखेंगे डाटा ट्रांसफर के लिए यहाँ पर किसी वायर का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। डाटा के लिए यहाँ पर कोर लगा होता है। कोर जो होता है, कोर जो होता है ग्लास का बना होता है। कोर किसका बना होता है? ग्लास का बना होता है, ग्लास का बना होता है जिसमें से डाटा ट्रांसफर किया जाता है। और इस प्रकार से देखेंगे हमारा जो बनावट है, और बनावट में देखेंगे काफी जो है, ध्यान दीजिएगा, काफी, अ, महंगा होता है, यानी सबसे अच्छी और महंगी केबल, केबल होता है। और इसमें जो सील्डेड होता है काफी ज्यादा अच्छा सील्डेड होता है और ये देखेंगे काफी लंबे समय तक भी यूज होता है। तो यहाँ पर मैंने बताया, देखिए सबसे ऊपर देखेंगे केबल जो आपको दिख रहा होगा, सबसे ऊपर जो है हाई डेंसिटी का पॉलीइथिलीन यूज किया जाता है, यानी ये प्लास्टिक इतना मोटा देखेंगे जो ब्लैक कलर का आपको दिख रहा है, इतनी मोटी जो है 17 एम एम का जो प्लास्टिक यूज किया जाता है, क्योंकि इसका यूज ज्यादातर, अ, किसमें बिछाने, समुद्रों में बिछाने के लिए किया जाता है, इंटरनेट की सेवा के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा, दूसरा लेयर देखेंगे, दूसरा लेयर देखेंगे यहाँ पे कॉपर का लेयर यहाँ पे रहता है। फिर उसके बाद इसके नीचे एक लेयर आपको स्टील वायर का मिल जाएगा। स्टील देखिए जो आपको व्हाइट कलर दिख रहा है ब्लैक में, ये स्टील वायर होता है। फिर इसके बाद एक लेयर और इसमें पाया जाएगा, वो भी स्टील का होगा। फिर उसके बाद ये नीले कलर का जो आपको दिख रहा है, इसको वाटर रेजिस्टेंस जेली होता है जो 2.3 एम एम का होता है। इसकी जो साइज होती है 2.3 एम एम की होती है। फिर इसमें से जो है कोर निकले होते हैं जिसमें से डाटा ट्रेवल करते हैं। तो यहाँ पर देखेंगे इतने सील्डेड होती हैं और इससे जो है डाटा का, यहाँ पे मैंने बताया कि यह डाटा पूर्ण आंतरिक परावर्तन करता है। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर डाटा इसमें 10 एमबीपीएस दिया जा रहा है, ये पूरा का पूरा आउटपुट देने का काम करेगा ना, 10 एमबीपीएस पूरा जो है देने का काम करेगा, क्योंकि ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर आधारित है। वैसे साइंस में भी कभी-कभी क्वेश्चन बन जाता है कि ऑप्टिकल फाइबर वायर किस सिद्धांत पर काम करता है, तो इसका जवाब हो जाएगा ऑप्टिकल फाइबर वायर पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर काम करता है। किस पर काम करता है? यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर काम करता है। इसमें धातु के तारों की जगह विशिष्ट प्रकार के ग्लास, यहाँ पे देखिए जो कोर होता है ग्लास या प्लास्टिक के फाइबर का उपयोग कर डाटा संचार में किया जाता है, संचार के लिए किया जाता है। और आप लोग इसको समझ लीजिएगा ध्यान से। इसमें हालांकि ज्यादातर इंपॉर्टेंट केवल नाम है, मैंने कहा, कहा था कि केवल नाम इसमें ज्यादातर पूछे जाते हैं। गाइडेड मीडिया में तीन कौन कौन से हैं, ट्विस्टेड पेयर वायर है, कोएक्सियल केबल है, फाइबर ऑप्टिक केबल है। तो ये तीन केबल जो आपको दिख रहे हैं एक गाइडेड मीडिया के हैं, यानी ये जो है फिजिकल वायर होते हैं जिसको आप पकड़ सकते हैं, यानी फिजिकल वायर होते हैं ना। उसके बाद दूसरा होता है क्या, अनगाइडेड। अनगाइडेड क्या होता है, जिसमें वेव के माध्यम से डाटा ट्रेवल करता है। क्या, वेव के माध्यम से डाटा ट्रेवल करता है। और इसको देखेंगे रेडियो वेव, माइक्रोवेव और इंफ्रारेड, ये तीन इंपॉर्टेंट है। आइए हम लोग चलते हैं, इसको देखते हैं।
देखिए मैं पहली बात करूंगा रेडियो वेव की। देखिए अगर हम लोग आज बात कर पा रहे हैं, हम यहाँ प्रयाग में रहकर कहीं घर पर या कहीं किसी से बात कर पा रहे हैं, तो इसके लिए हम कैसे बात कर पा रहे हैं, तो अगर रेडियो वेव ना होता तो हम शायद बात ना कर पाते ना। तो यहाँ पर देखिए रेडियो वेव सबसे पहले यहाँ पर पहला जो वेव है अनगाइडेड मीडिया। अनगाइडेड मीडिया का मतलब ही होता है यानी वायरलेस। क्या हो जाएगा? वायरलेस, बिना तार के माध्यम से डाटा ट्रेवल करेगा। यहाँ पे बिना तार के माध्यम से कम्युनिकेशन हो पाएगा, क्योंकि हम लोग जो पढ़ ही रहे हैं वो कम्युनिकेशन मीडिया या ट्रांसमिशन मीडिया के नाम से जाना जाता है। चलिए यहाँ पर देखेंगे रेडियो वेव सर्वदिशात्मक है। देखिए रेडियो वेव क्या होता है, देखिए जब जहां पे टावर लगा होता है, जैसे मान लीजिए टावर है तो टावर से ही जनरेट होगा और यहाँ पे देखेंगे चारों दिशाओं में डाटा को ट्रेवल करवाता है। चारों दिशा में क्या होता है, डाटा को ट्रेवल करवाएगा। तो सबसे पहले तो आपको यही याद रखना है, जो रेडियो वेव होता है क्या होता है, सर्वदिशात्मक होता है, यानी सभी दिशाओं में डाटा ये ट्रेवल करवाता है। सर्वदिशात्मक का मतलब यही होता है। और यहाँ पर तथा लंबी दूरी के संचार के लिए इसका प्रयोग किया जाता है ना। आप लोग मोबाइल से जब बात करते होंगे तो काफी दूर लोगों से भी बात हो जाती है, तो यानी लंबी दूरी के लिए इसका जो है इस्तेमाल किया जाता है रेडियो वेव का। तो रेडियो वेव में होता क्या है मैं यहाँ पे बताता हूँ। देखिए इसका यूज जो होता है एफएम रेडियो में। रेडियो पर हम लोग जो गाना सुनते हैं तो गाना को भी सुनने के लिए कौन सा वेव जिम्मेदार है, तो radio wave. Radio wave mobile में जो सिग्नल आ रहा है, यानी मोबाइल से हम लोग बात जो कर पा रहे हैं, टीवी की अगर बात हो तो ये कुछ एग्जाम्पल हैं पॉपुलर जो रेडियो वेव के थ्रू जो है हमको प्रोग्राम या जो है डाटा को ट्रेवल करवाते हैं, ट्रांसफर करवाते हैं। अगर देखिए यहाँ पे मोबाइल में यहाँ पे एक चीज़ होता है, यहाँ पे ध्यान देंगे रेडियो वेव यहाँ पे थोड़ा सा मिला के लिख दिया गया है। रेडियो वेव अलग है, रेडियो ट्यूनर अलग है और वॉइस अलग है। देखिए हम लोग जब किसी से बात करते हैं तो हमारा जो डिवाइस होता है वो रेडियो वेव को जनरेट करता है और रेडियो वेव जाता है कहाँ पर, टावर के पास। टावर के पास लगे होते हैं रेडियो ट्यूनर और रेडियो ट्यूनर ही क्या करता है, हमारी आवाज़ को बदल देता है। यानी ये ऐसे हो जाएगा, पहले आपको यहाँ पे आपका जो डिवाइस होगा वो रेडियो वेव को जनरेट करेगा। रेडियो वेव जो है जाएगा कहाँ पे, टावर के पास। टावर में लगा होगा रेडियो ट्यूनर। क्या लगा होगा, रेडियो ट्यूनर। और रेडियो ट्यूनर क्या करता है, आपकी जो आवाज़ जो आप बोलते हैं वो दूसरे पर्सन के पास वॉइस में कन्वर्ट करके भेज देता है ना, वॉइस में कन्वर्ट करके भेज देता है। तो इस स्टेप को भी आपको पता होना चाहिए ना, कैसे हम लोग बात कर पा रहे हैं। यानी हम लोग यहाँ पर बोलते हैं नॉर्मल और आवाज़ हमारी क्लियर पहुंच जा रही है कहीं दूर पर, तो एक प्रकार से एक मिरेकल ही है ना। तो यहाँ पे रेडियो वेव, ट्यूनर और वॉइस इस प्रकार से जो है यहाँ पे एक स्टेप होता है। और यहाँ पर देखेंगे रेडियो वेव किस प्रकार से रेडियो के लिए, टीवी प्रोग्राम के लिए ना, फोन के लिए तो हाँ, यहाँ पर garage door open, open door वगैरह को ओपन कराने के लिए भी हम लोग रेडियो सिग्नल का इस्तेमाल करते हैं। तो रेडियो वेव बस आपको नाम याद कर लेना है, बाकी यूज कहाँ होता है इस इतना ही इंपॉर्टेंट है। बाकी फ्रीक्वेंसी वगैरह आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, इसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग ध्यान देंगे, दूसरा आता है इंफ्रारेड। इंफ्रारेड वेव ना, इंफ्रारेड वेव की अगर मैं बात करूं, यह यूनिडायरेक्शनल होता है। सबसे पहले यहाँ देखिए वह सर्वदिशात्मक था, यह यूनिडायरेक्शनल होता है। यूनिडायरेक्शनल का मतलब हो जाएगा, यूनिडायरेक्शनल का मतलब हो जाएगा कि यह एक ही दिशा में डाटा ट्रांसफर करता है। यहाँ पर जैसे देखिए, यहाँ पर मेरे पास रिमोट है ना, रिमोट है तो ये क्या है, यूनिडायरेक्शनल है। क्या है, यूनिडायरेक्शनल है। यूनिडायरेक्शनल कैसे हुआ कि जैसे देखिए मैं रिमोट से यहाँ पर जब प्रोग्राम चेंज कर रहा हूँ, देखिए चेंज हो रहा है ना। यहाँ पर अगर मैं आपकी तरफ दबाऊंगा तो देखिए इधर डाटा ट्रांसफर नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा पीछे कर लेता हूँ अपना, आ, देखिए प्रोग्राम जो बदल रहा है ना, twisted pair wire, coaxial cable और ऑप्टिकल फाइबर वायर भी हो गया था, रेडियो वेव भी हो गया था, हम लोग इंफ्रारेड बोल रहे हैं। तो इंफ्रारेड जो होता है, देखिए हमारे जो डिवाइस है जिससे, जिससे मैं ऑपरेट कर रहा था, अभी चला रहा था ये, तो इसमें भी इंफ्रारेड है, इंफ्रारेड वेव जो है जनरेट हो रहा है, जिसके द्वारा हम लोग यहाँ पर जो है स्लाइड को चेंज कर पा रहे हैं। तो मेरी भी बातों का ध्यान रखिएगा, जो इंफ्रारेड वेव होता है यूनिडायरेक्शनल होता है, मतलब जिस दिशा में आप काम करेंगे, जिस दिशा में आप प्रेस करेंगे, उसी दिशा में ये डाटा ट्रांसफर कराएगा। तो यहाँ पे देखिए मैं डाटा आसानी से यहाँ पे ट्रांसफर करवा पा रहा हूँ। यह जो है दीवार या किसी फिजिकल अवरोध को पार नहीं कर सकता। जैसे मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, अब यहाँ पे मैं प्रेस कर रहा हूँ तो देखिए प्रोग्राम नहीं चेंज हो रहा, लेकिन जैसे मैं हट जाऊंगा तुरंत ये काम करना शुरू कर देगा। तो यानी कोई व्यक्ति अगर रास्ते में आ जा रहा है या कोई अवरोध बीच में आ जा रहा है तो वहां पर ये काम नहीं करता है, क्या इंफ्रारेड वेव नहीं काम करता है। तो यहाँ पर इस चीज को भी आप लोग याद कर सकते हैं, या दीवार या किसी फिजिकल अवरोध को पार नहीं कर सकता है, ना ही ज्यादा दूरी तक डाटा, ज्यादा दूर, ना ही ज्यादा दूरी तक डाटा ट्रेवल कर सकता है, डाटा ट्रांसफर हो सकता है। तो इस चीज को भी आप लोग समझ लीजिएगा। यहाँ पर देखिए इसका यूज जो है ऑटोमेटिक डोर है, टीवी रिमोट है, वायरलेस स्पीकर है, रिमोट है। तो इन सब जगहों पर, इन सब के लिए जो है इंफ्रारेड का यूज किया जाता है। यहाँ पर भी देख समझ गए होंगे आप लोग इंफ्रारेड वेव को।
चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब इसके बाद इंफ्रारेड के बारे में समझ गए हैं। यहाँ इंफ्रारेड के बारे में पहली लाइन तो यही आपको याद करना है, ये यूनी डायरेक्शनल होता है, एक ही दिशा में डाटा ट्रांसफर होता है, या दीवार या किसी फिजिकल अवरोध को पार नहीं कर सकता, ना ही ज्यादा दूरी तक ट्रेवल करता है। ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा दूर से आप रिमोट अगर मैं दबाऊंगा तो शायद ना काम करेगा ना। तो इसका एक रेंज होता है, दस मीटर पांच मीटर जो भी होगा, एक रेंज होता है जिसके, जिसमें जो है डाटा ट्रेवल कर सकता है, यानी डाटा को हम लोग चेंज कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर यूज कहाँ पे होता है, यहाँ पे सारी चीजें लिखी हैं, तो अभी मैं इसका पीडीएफ जो आपके पास भिजवा दूंगा ताकि आप लोग इस चीज को भी समझ सकें। इसके बाद आता है माइक्रोवेव। इसके बाद क्या आ जाएगा, माइक्रोवेव। माइक्रोवेव देखेंगे, इसका भी प्रयोग रिमोट सेंसिंग, दिशा ज्ञान, नेविगेशन आदि में किया जाता है। तो हालांकि यहाँ पे केवल बस तो आपको नाम ही याद करना है। नाम क्या याद करना है, सबसे पहले यहाँ पर माइक्रोवेव ट्रांसमिशन जो होता है, microwave in a unguided media में आएगा। और अनगाइडेड मीडिया में इसका यूज कहाँ होगा, इसका प्रयोग उपग्रह रिमोट सेंसिंग में, दिशा ज्ञान या नेविगेशन में किया जाता है। यह डाटा और सूचनाओं को ट्रांसफर करने के लिए रेडियो सिग्नल का भी इस्तेमाल करता है और इसका उपयोग जो है पॉइंट टू पॉइंट संचार के लिए भी किया जाता है। ये जो मैंने बताया यही जो है अनगाइडेड मीडिया के तीन इंपॉर्टेंट हैं। कौन कौन से हैं आप लोग लिख के जवाब दीजिएगा। रेडियो वेव है, इंफ्रारेड वेव, इंफ्रारेड है और माइक्रोवेव है। तो इस प्रकार से आपका देखेंगे जो है गाइडेड मीडिया और अनगाइडेड मीडिया आपका यहीं पर होता है कंप्लीट। इसके बाद हमारा आता है वाईफाई। वाईफाई जिसका फुल फॉर्म होता है वायरलेस फिडिलिटी। वाईफाई भी क्या होता है, बिना केबल के माध्यम से ये हमको इंटरनेट से जुड़ने में मदद करता है। वाईफाई से हम लोग जुड़कर इंटरनेट की सेवा लेते हैं। तो आइए हम लोग थोड़ा सा जानते हैं वाईफाई के बारे में। वाईफाई की अगर मैं बात करूं, इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है तो फुल फॉर्म हो जाएगा वायरलेस फिडिलिटी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, वायरलेस फिडिलिटी हो जाएगा। यहाँ पर देखेंगे वाईफाई एक बेतार लाइन है। बेतार का मतलब वायरलेस की बात हो रही है, लाइन का मतलब लोकल एरिया नेटवर्क। कल मैंने आपको बताया था पैन के बारे में, personal area network, personal area network. LAN जो होता है, लैन लोकल एरिया नेटवर्क जिसका फुल फॉर्म होगा, तो उसी के अंतर्गत पैन भी आता है। तो यहाँ पर लिखा है यह बेतार लाइन है जो 2.4 गीगाहर्ट्ज अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी तथा 5 गीगाहर्ट्ज यानी सुपर हाई फ्रीक्वेंसी की रेडियो तरंगों के माध्यम से इलेक्ट्रॉनिक उपकरण को डाटा ट्रांसफर या इंटरनेट से जुड़ने की सुविधा प्रदान करता है। तो यहाँ पर जो रेंज दिया गया फ्रीक्वेंसी का 2.4 गीगाहर्ट्ज से लेकर 5 गीगाहर्ट्ज तक रेडियो तरंगों के माध्यम से डाटा ट्रांसफर करवाता है। यहाँ पर हम लोगों को इंटरनेट से जुड़ता, जुड़ने में मदद करता है। देखिए हम लोग जब इंटरनेट से जुड़ जाते हैं तो डाटा भी भेज सकते हैं, डाटा भी हम लोग क्या करते हैं, ट्रांसफर कर लेते हैं। तो इस प्रकार से वाईफाई का फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है और इसका जो फ्रीक्वेंसी है इसको भी आपको 2.4 से यहाँ पर 5 जो है गीगाहर्ट्ज तक होता है। और वाईफाई का स्वामित्व, यानी अगर मैं बात करूं कि इसको जो है चलाता कौन है, इसका जो स्वामित्व है वाईफाई अलायंस के पास है। वाईफाई में केबल मॉडम की जगह वाईफाई राउटर का इस्तेमाल होता है। अगर देखेंगे, अगर मैं मोबाइल की बात करूं, स्मार्टफोन की बात करूं, स्मार्टफोन से भी हम लोग क्या करते हैं, स्मार्टफोन जो आपका होता है आप देखेंगे उससे भी हम लोग वाईफाई की सेवा ले लेते हैं ना। हॉटस्पॉट ऑन करवाते हैं हम लोग, हॉटस्पॉट ऑन करवा के अपने दोस्त से, फ्रेंड से, यानी जिसको पर्सनली हम लोग जानते हैं उससे जो है आसानी से सेवा ले लेते हैं। किसका? वाईफाई का ना। वाईफाई जिसका फुल फॉर्म वायरलेस फिडिलिटी होता है, यानी बिना तार के माध्यम से इंटरनेट की सुविधा प्रोवाइड करता है। तो वाईफाई में केवल मॉडम की जगह, पहले मॉडम का प्रयोग होता था, हालांकि नहीं होता, राउटर का इस्तेमाल होता है। और इसका मैंने लिमिट कल बताया था, वाईफाई का जो लिमिट बताया था, लिमिट जो होता है 100 मीटर तक होता है। कितना होता है? 100 मीटर तक होता है। मिनिमम 10 मीटर और मैक्सिमम जो है 100 मीटर होता है। ठीक है, यहाँ पे शिवांश कह रहे हैं हु डिस्कवर्ड वाईफाई, इसको आप गूगल करके देख लीजिए, अभी मेरे जानकारी में नहीं है ना किसने डिस्कवर किया, इस पर ध्यान भी मैंने कभी नहीं दिया। चलिए, तो यहाँ पर वाईफाई में केबल मॉडम की जगह वाईफाई राउटर का इस्तेमाल होता है और लिमिट जो होता है इसका 100 मीटर तक होता था। मैंने कल बताया था इसका जो लिमिट है, इसका जो लिमिट होता है 10 मीटर से लेकर 10 मीटर से लेकर 100 मीटर तक। कहाँ तक भैया? 100 मीटर तक होता है। ठीक है, तो वाईफाई से हम लोग जुड़ जाते हैं आसानी से और जिसकी वजह से हम लोग आसानी से डाटा ट्रांसफर कर लेते हैं। अभी राउटर यहाँ पे आया है, राउटर क्या है? तो राउटर एक हार्डवेयर है। राउटर क्या एक होता है? हार्डवेयर डिवाइस है। आपने राउटर देखा होगा, राउटर क्या है देखा होगा। मैं आइए थोड़ा सा राउटर को दिखा देता हूं, अगर नहीं देखा है तो। राउटर एक हार्डवेयर डिवाइस या नेटवर्किंग डिवाइस है। राउटर यहाँ पे देखिए, मैं सर्च मारता हूँ, देखिए इस प्रकार से आपने राउटर देखा होगा। ये जो राउटर हैं जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, सब राउटर हैं। आपने इस, इसी प्रकार से मॉडम भी होता था, लेकिन अब राउटर ज्यादा यूज होने लगा है डाटा ट्रेवल के लिए। तो यहाँ पे देखिए अलग अलग राउटर आपको यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ। तो राउटर यही होता है जो कि हार्डवेयर होता है। क्या होता है? हार्डवेयर होता है। इससे जो कंपनियां जुड़ी होती हैं, जैसे जियो फाइबर हो गया ना, जियो कंपनी है, एयरटेल एक्सट्रीम, मतलब अलग अलग कंपनियां जो है इसकी सर्विस देती हैं और जिसकी वजह से हम लोग इंटरनेट चलाने में सक्षम होते हैं। तो राउटर क्या होता है? हार्डवेयर है और साथ ही साथ नेटवर्किंग डिवाइस है। नेटवर्किंग डिवाइस का मतलब ये हुआ ये इंटरनेट की सेवाओं को भी देने के लिए यूज किया जाता है। तो वाईफाई के बारे में आप लोग समझ गए हैं। वाईफाई को थोड़ा सा ध्यान से आप लोग देख लीजिए। अब वाईफाई के बाद हमारा एक शब्द आता है जो है वाई मैक्स, वाई मैक्स एक टर्म है, उसको भी हम लोग देखेंगे। उसके बाद आइए हम लोग कुछ क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे ना, उसके बाद कुछ क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे एक आध दो पॉइंट और पढ़ने के बाद। चलिए इसके बाद हमारा क्या होता है, वाई मैक्स। वाई मैक्स क्या होता है, वाई मैक्स का सबसे पहले फुल फॉर्म देख लेंगे ना। वाई मैक्स का फुल फॉर्म क्या होता है, यहाँ पर देखिए फुल फॉर्म ही अपने आप में चैलेंजिंग हो जाता है याद करना इसका। चलिए यहाँ पर वाई मैक्स का जो फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड, डब्ल्यू से क्या हो जाएगा वर्ल्ड वाइड, आई से हो जाएगा इंटरऑपरेबिलिटी, फॉर एम से हो जाएगा माइक्रोवेव एक्सेस, एक्स से क्या हो जाएगा एक्सेस हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा world wide interoperability for microwave access. या थोड़े से थोड़ा सा रीजन इसमें बड़ा होता है ना, डाटा इसमें भी ट्रांसफर होगा, इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ पर बड़े क्षेत्र यानी पूरा शहर हो या कॉलोनी में बिना तार के इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए किया जाता है। जबकि वाईफाई का क्या होता है, वाईफाई जो है 100 मीटर का ही रेंज कवर करेगा। लेकिन अगर वाई ज्यादातर बड़ा मतलब बड़ा सेवा अगर आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी एक सुविधा उपलब्ध है जिसको हम लोग वाई मैक्स, मैक्स का मतलब अधिक होता है ना, मैक्सिमम आप बोल सकते हैं। तो वाई मैक्स यानी world wide interoperability for microwave access होता है। या लंबी दूरी के लिए या बड़े शहर के लिए या बड़ी कॉलोनी के लिए इसमें जो है, यानी कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ पर अगर 100 मीटर तक है तो यहाँ पे कम से कम 200 मीटर, 500 मीटर यानी 1 किलोमीटर के रेंज में आप जो है इसकी वाई मैक्स की सर्विस दे सकते हैं। तो आप लोग इस चीज को समझ जाइए, बिना तार के इंटरनेट कनेक्टिविटी के लिए जो है प्रयोग किया जाता है किसको, वाई मैक्स को। जैसे वाईफाई वैसे वाई मैक्स, बस उसका बड़ा रूप हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, बड़ा रूप हो जाएगा। वाई मैक्स के बाद आते हैं ब्लूटूथ वर्ड भी आपने काफी ज्यादा सुना होगा, और ब्लूटूथ तो सभी लोग जानते हैं ना। ब्लूटूथ जिसके माध्यम से हम लोग पहले ब्लूटूथ काफी ज्यादा यूज करते थे डाटा ट्रांसफर के लिए। नॉर्मल पहले ब्लूटूथ ही था, आज तो शेयर it है, बहुत सारे ऐप ऐसे होते हैं जिनसे हम लोग डाटा आसानी से ट्रा-, ट्रांसफर कर लेते हैं। तो ब्लूटूथ जो है एक बेतार लाइन है, बेतार का मतलब होगा वायरलेस, यानी ये भी वायरलेस होता है। ब्लूटूथ से भी हम लोग जब डाटा ट्रांसफर करते हैं वो भी वायरलेस ही होता है, यानी कोई तार नहीं हम लोग कनेक्ट करवाते हैं, यानी बिना तार के माध्यम से ही डाटा ट्रांसफर होता है। ठीक है, और यहाँ पर देखेंगे ब्लूटूथ एक बेतार डब्ल्यू पैन यानी वायरलेस पर्सनल एरिया नेटवर्क होता है, या एक तकनीक है जिसका प्रयोग छोटी दूरी पर डेटा के आदान प्रदान में किया जाता है। छोटी दूरी मतलब वही डब्ल्यू पैन, वही पर्सनल एरिया नेटवर्क लगभग मैंने बताया 10 मीटर से लेकर 100 मीटर के बीच ही रहेगा, यानी 10 मीटर मैक्सिमम मान के चलिए ना। ब्लूटूथ बहुत लंबी दूरी तक काम नहीं करता है, ब्लूटूथ जो है ज्यादा लंबी दूरी में काम नहीं करता है। तो डब्ल्यू पैन इससे बोलते हैं, डब्ल्यू पैन का मतलब हो जाएगा wireless personal area network, personal area network इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। इसका प्रयोग छोटी दूरी पर डेटा के आदान प्रदान में करते हैं। अब ब्लूटूथ के माध्यम से आपको पता है हम लोग ब्लूटूथ के माध्यम से नेकबैंड कनेक्ट करवा के गाना सुनते हैं, ब्लूटूथ के माध्यम से मोबाइल से कनेक्ट कर, ब्लूटूथ के माध्यम से मोबाइल को कनेक्ट कर देते हैं। ब्लूटूथ के माध्यम से आप देखेंगे यहाँ पर जो है कैमरा वगैरह भी हम लोग क्या करते हैं, कनेक्ट करवा लेते हैं। तो इस प्रकार से कुछ डिवाइसेस होते हैं जो ब्लूटूथ से कनेक्ट हो जाते हैं और जो है वहां से हम लोग डाटा आसानी से ट्रांसफर करवा लेते हैं। तो यही होता है क्या, ब्लूटूथ। तो ब्लूटूथ क्या होता है? ब्लूटूथ एक बेतार वैन, वी पैन है, सॉरी डब्ल्यू पैन जिसे बोलते हैं, W PAN wireless personal area network होता है, या इसका प्रयोग छोटी दूरी पर डाटा ट्रेवल या डाटा ट्रांसफर के लिए किया जाता है। मेरी बात को समझ गए होंगे आप लोग। अब इसके बाद यहाँ पर देखिए, इन सबको डाटा को देने के लिए हमारे पास होना चाहिए नेटवर्किंग डिवाइस। तो आज मैं जो है कुछ नेटवर्किंग डिवाइस के नाम को बताता हूं, कल मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। हालांकि सबसे पहले आता है मॉडम। मॉडम के बारे में आइए थोड़ा सा हम लोग समझते हैं। मॉडम सबसे पहले नेटवर्किंग डिवाइस क्या होता है? तो नेटवर्किंग डिवाइस जिसके द्वारा हम लोग नेटवर्किंग नेटवर्क से जुड़कर डाटा ट्रांसफर करते हैं। नेटवर्किंग डिवाइस जो कि होते हैं हार्डवेयर होते हैं। नेटवर्किंग डिवाइस कैसे डिवाइस होते हैं? तो हार्डवेयर डिवाइस होते हैं। कैसे डिवाइस होंगे भैया? हार्डवेयर डिवाइस होंगे। नेटवर्किंग डिवाइस जो होते हैं हार्डवेयर डिवाइस होते हैं ज्यादातर। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर मॉडेम के बारे में बात करूंगा। किसके बारे में? मॉडेम। मॉडेम आपने सुना होगा, हालांकि अब ज्यादातर मॉडेम का यूज तो नहीं यूज होता है, लेकिन प्रश्न पूछता है, मॉडेम से प्रश्न बनते रहते हैं, क्योंकि मॉडेम जो होता है इसका फुल फॉर्म जो होता है, फुल फॉर्म भी इसका पूछ लिया जाता है। तो modulator and demodulator, modulator and demodulator, modulator and demodulator होता है। अगर मॉडेम की मैं बात करूं, मॉडेम की अगर मैं बात करूं कि कैसा डिवाइस है, तो ये नेटवर्किंग डिवाइस है। दूसरा पॉइंट ये है कि ये कैसा डिवाइस है, तो ये नेटवर्किंग डिवाइस है, नेटवर्किंग डिवाइस, नेटवर्किंग डिवाइस होता है। तीसरा पॉइंट है, नेटवर्किंग डिवाइस के बाद तीसरा पॉइंट है ये हार्डवेयर होगा सॉफ्टवेयर होगा, तो ये नेटवर्किंग डिवाइस के साथ हार्डवेयर डिवाइस होता है। कैसा होता है? हार्डवेयर डिवाइस है, हार्डवेयर डिवाइस है। अच्छा, इनपुट डिवाइस की आउटपुट डिवाइस, तो यहाँ पर आप याद कर लीजिए एक पॉइंट और, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है ना, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि ये जो होता है मॉडेम जो होता है इनपुट एंड आउटपुट डिवाइस दोनों होता है, input and output device both, ये दोनों होता है, इनपुट एंड आउटपुट डिवाइस बहुत होता है। तो मॉडेम के बारे में कुछ जानकारियां थी। अब मॉडेम करता क्या, क्या करता क्या था, सबसे पहले आइए मैं मॉडेम की पिक्चर को दिखाता हूं। मॉडेम कैसा दिखता है, मॉडेम की पिक्चर को मैं दिखाता हूं थोड़ा सा आपको, जो मॉडेम राउटर जैसा ही दिखेगा आपको। यहाँ पर मैं मॉडेम सर्च कर लिया, मॉडेम, यहाँ पर देखिए मॉडम आपको यहाँ पर दिख जाएगा, इमेज में थोड़ा सा दिखाता हूँ। देखिए इस प्रकार से मॉडम आपको दिख रहा है ना। तो वैसे मॉडम की अगर मैं बात करूं तो ऐसे ही है, जब बहुत ज़्यादा खास इमेज नहीं दिखेगा आपको। यहाँ पे देखिए इंटरनेट, यहाँ पे लिखा ना वायरलेस और वाईफाई डीलिंक इंटरनेट मॉडम ना। तो यहाँ पर देखिए मॉडम जब डीलिंक का खुल रहा है तो यहाँ पे इस प्रकार से दिख रहा है, बिना तार वाला वाईफाई डीलिंक इंटरनेट मॉडम। ये क्या आ रहा है, देखिए यहाँ पर देखिए ये वाला आपको जो इमेज दिख रहा है यहाँ पे, यही इमेज जो आपको यहाँ पे दिख रहा है वायरलेस और वाईफाई डीलिंक इंटरनेट मॉडम यही होता है, जो कि एक नेटवर्किंग डिवाइस है, ठीक है। आशीष यादव, चलिए भैया नमस्कार, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये डीलिंक का मॉडम है, यही जो होता है सिग्नल कन्वर्टर का काम करता है, या एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करता है। प्रश्न काफी बार यहाँ से पूछता जाता है कि मॉडम करता क्या है, तो मॉडम जो होता है सिग्नल कन्वर्टर होता है। क्या होता है? सिग्नल कन्वर्टर होता है। कैसा सिग्नल भैया, आइए दिखाते हैं। मॉडम जो होता है एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल तथा डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आइए यहाँ पे समझते हैं। यहाँ पे स्टार पहला बनाएंगे, एनालॉग सिग्नल को, एनालॉग सिग्नल को, अभी मैं सिग्नल भी दिखा देता हूं आपको। एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल, डिजिटल सिग्नल तथा डिजिटल सिग्नल को तथा डिजिटल सिग्नल को डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करता है, एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करता है, कन्वर्ट करता है। ये जो मॉडम होता है सिग्नल कन्वर्टर का काम करता है। अगर मैं दिखाऊं आपको यहाँ पर सिग्नल कन्वर्टर कैसे कन्वर्ट कर रहा होता है, देखिए मॉडम यही है हमारा। और इसके इमेज की बात अगर मैं करूं तो यहाँ पर देखिए एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में इस प्रकार से इमेज में आपको यहाँ से क्लियर थोड़ा सा दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए इस प्रकार से आपको एक इमेज दिखेगा। देखिए यहाँ पर ये जो है इसको हम लोग बोलते हैं, जो आपको सिग्नल दिख रहा है इसको हम लोग जो है ये एनालॉग सिग्नल होता है, ये डिजिटल सिग्नल होता है ना। ये जो आप ये सिग्नल जो दिख रहा है डिजिटल सिग्नल है, और ये वाला जो कंटिन्यूअस एनालॉग सिग्नल जो होता है कंटिन्यूअस होता है, वो लगातार चलता है, जबकि जो डिजिटल सिग्नल होता है वो रुक रुक के चलता है ना, जीरो वन जीरो वन यानी जीरो से वन, वन से जीरो, फिर इस प्रकार से चलता है। सचिन सरोज जी हेलो, ठीक है, चलिए। और यहाँ पर जो मॉडम देखिए क्या कर, कर रहा है, डायरेक्ट यहाँ से देखिए मॉडम क्या किया, यहाँ पे देखेंगे यहाँ पर जो डिजिटल सिग्नल था मॉडेम ने इसको एनालॉग में बदल दिया, फिर मॉडेम ने फिर इसको डिजिटल में भी बदल दिया ना। तो मॉडेम क्या करता है, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल और डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदलता है। सचिन सरोज कह रहे हैं I want to meet you, आप किस ब्रांच पर होते हो? मैं भैया किसी भी ब्रांच पे रहता हूँ, कोई पता नहीं रहता मैं किस ब्रांच पे रहता हूँ, लेकिन ज़्यादातर मनमोहन पर मिल जाऊंगा, ठीक है, मनमोहन ब्रांच पे। चलिए, तो यहाँ पर देखिए सिग्नल कन्वर्टर होता है ना, यहाँ पर क्या होता है, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल और एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो आइए यहाँ पर ध्यान देंगे। अब देखिए प्रश्न पूछा जाता है, जब हमारा मॉडेम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल कन्वर्ट में, डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो आइए यहाँ पर एक पॉइंट है, पॉइंट क्या है, मॉडेम जब होता है, जब डिजिटल सिग्नल को मॉडेम, मॉडेम जब डिजिटल सिग्नल को, डिजिटल सिग्नल को, डिजिटल सिग्नल को, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में, एनालॉग सिग्नल में, सिग्नल में बदलता है, एनालॉग सिग्नल में बदलता है, तो इस प्रक्रिया को, तो इस प्रक्रिया को, इस प्रक्रिया को, इस प्रक्रिया को मॉड्यूलेशन कहते हैं। प्रश्न काफी बार पूछा जाता है व्हाट इज मॉड्यूलेशन, तो यहां पर मॉड्यूलेशन कहा जाएगा, मॉड्यूलेशन। जब हमारा मॉडेम डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदल रहा होता है तो इस प्रोसेस को देखिए, जब मॉडेम डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदल रहा हो, क्या डिजिटल सिग्नल को एनालॉग, डिजिटल सिग्नल आया इसके पास और इसको बदल दिया एनालॉग सिग्नल में, इसको हम लोग बोलते हैं डीमॉड्यूलेशन। सर यहां पर क्या है, सर मेरा एग्जाम है कंप्यूटर ऑपरेटर एंड प्रोग्रामर का, तो इस पे अच्छा ठीक बिल्कुल बात कर सकते हैं, मनमोहन पर मिलेंगे आपसे हम। चलिए यहां पर आ जाएंगे, मॉड्यूलेशन हो जाएगा। दूसरा पॉइंट ये है, प्रश्न ये पूछता है कि जब हमारा जब हमारा मॉडेम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में बदल रहा होता है, यहाँ पर देखिए एनालॉग सिग्नल, एनालॉग सिग्नल जो कि कंटिन्यूअस है और डिजिटल सिग्नल आपको ये दिख रहा होगा जो हमारा ब्रेक होकर चलता है। यहाँ पर देखिए ऐसे हमारा जो सिग्नल होता है ये डिजिटल सिग्नल होता है। प्रश्न ये पूछा जाता है कि जब डिजिटल सिग्नल एनालॉग सिग्नल को डिजिटल में बदलता है तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, उसका फुल फॉर्म ही मॉड्यूलेटर एंड डीमॉड्यूलेटर होता है ना। तो लेकिन प्रश्न कुछ ऐसे पूछा जाएगा, जब मॉडेम, मॉडेम मॉडेम एनालॉग सिग्नल को, मॉडेम जब मॉडेम जब एनालॉग सिग्नल को एनालॉग सिग्नल को एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है, डिजिटल सिग्नल में सिग्नल में बदलता है बदलता है, तो इस प्रोसेस को, तो इस प्रक्रिया को, तो इस प्रक्रिया को प्रक्रिया को डीमॉड्यूलेशन कहते हैं, जो कि मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर से ही है, डीमॉड्यूलेशन कहते हैं। बिल्कुल जीरो वन जो होता है डिजिटल होगा, डीमॉड्यूलेशन कहते हैं। तो इस चीज को भी आपको याद कर लेना है क्योंकि एग्जाम में प्रश्न यहाँ से भी पूछते हैं। मॉड्यूलेशन और मॉड्यूलेशन और डीमॉड्यूलेशन क्या होता है, तो डीमॉड्यूलेशन और मॉड्यूलेशन को भी आप लोग समझ चुके हैं, ठीक है। चलिए आइए मैं कुछ क्वेश्चन को करवा देता हूं। कल और भी मैं डिवाइसेस पढ़ने वाला हूं। कल मैं आपको बता दूं कौन कौन से डिवाइसेस पढ़ने वाला हूं। कल मैं आपको जो है राउटर के राउटर के बारे में पढ़ाने वाला हूं, राउटर क्या होता है, राउटर के बाद फिर आपको हब क्या होता है, हब के बाद आपका जो है स्विच आ जाएगा, ब्रिज आ जाएगा। तो कल ये चैप्टर हमारा खत्म हो जाएगा। तो आइए हम लोग चलते हैं, यहाँ पर एक नया जो है क्वेश्चन देखेंगे, हमारे सामने आ गया है। यहाँ पर क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा, एसएससी का क्वेश्चन है, इंटरनेट पर दिखाई देने वाले इलेक्ट्रॉनिक पेजों को डॉट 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 के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर देखिए इंटरनेट मैंने खोला है, जो पेजेस दिख रहे हैं इंटरनेट के माध्यम से, इन पेजों को क्या कहते हैं आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। यहाँ पर जैसे मैंने अभी आपको कई सारे इंटरनेट के माध्यम से जो पेजेस है, इलेक्ट्रॉनिक पेजेस खुल रहे हैं, इनको क्या बोलते हैं, इसका जवाब देखते हैं किसका आता है। मैं आपका कमेंट देख रहा हूँ, तो इसका जवाब दीजिएगा क्या होगा। इंटरनेट के माध्यम से जो ओपन इलेक्ट्रॉनिक पेज होते हैं उसको क्या बोलते हैं, तो इसका जवाब हो जाएगा, पहला विकल्प दिया गया है हार्ड कॉपी दिया गया, दूसरा प्रिंट किए हुए पेज, तीसरा कलर पेज, चौथा वेब पेज। इसका जवाब क्या हो जाएगा, इसका जवाब क्या हो जाएगा, तो इसका जवाब जो होगा, इसका जवाब होगा, मैं बता दूं आपको, वेब पेज होगा। इलेक्ट्रॉनिक पेज या इंटरनेट से दिखाई देने वाले जो पेज होते हैं या इंटरनेट के माध्यम से जो ओपन पेज होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वेब पेज बोलते हैं, ठीक है। चलिए इंटरनेट में यहाँ पर आएंगे डब्ल्यू थ्री सी, इसको मैंने पढ़ाया था स्टार्टिंग में ही, पहले दूसरे क्लास में ही मैंने आपको समझाया था। डब्ल्यू थ्री सी का पूर्ण रूप क्या हो जाएगा, इंटरनेट का क्वेश्चन है, बिल्कुल यहाँ पे इसका जवाब देंगे। पहला है डब्ल्यू थ्री सी की फुल फॉर्म की अगर मैं बात करूं, a world wide web consortium पहला विकल्प है, दूसरा कंसोलिडेशन है, तीसरा कंसोर्टियम है, चौथा वर्ल्ड वाइज है, यहाँ पर यहाँ पर भी वाइज है। तो मैं पहले बता दूं वाइज तो गलत हो जाएगा क्योंकि डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड वाइड वेब। अब यहाँ पे कंसोलिडेशन गलत हो जाएगा, तो यानी विकल्प हमारा जो है पहला वाला जो है सही हो जाएगा, वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंटरनेट प्रोटोकॉल के संदर्भ में इंटरनेट के लिए दो प्रोटोकॉल यूज होते हैं। इंटरनेट कितने प्रोटोकॉल पे काम करता है, तो दो प्रोटोकॉल। कौन कौन सा होता है, सर मेरी क्लास इंग्लिश मीडियम में होती है, कोई बात नहीं, इंग्लिश मीडियम में होती है तो यहाँ पे मिलना चाहते हैं तो मिल सकते हैं। यहाँ पर ध्यान देंगे, इंटरनेट प्रोटोकॉल के संदर्भ में टीसीपी आईपी का पूर्ण रूप क्या है? देखिए टीसीपी और आईपी जो कि इंटरनेट के लिए प्रयुक्त होने वाले दो प्रोटोकॉल हैं। अगर मैं बात करूं टीसीपी और आईपी को किसने बनाया था तो इसका जवाब हो जाएगा father of internet Vinton Gray Cerf ने बनाया था। विंटन ग्रे सर्फ ने जो है बनाया था, ठीक है। चलिए तीन से सात एस एस सी की, अच्छा अच्छा, चलिए यहाँ पर हो जाएगा टीसीपी और आईपी की फुल फॉर्म की अगर मैं बात करूं तो ट्रांसमिशन, यहाँ पर क्या हो जाएगा ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और दूसरा देखिए यहाँ पे इंट्रानेट नहीं होगा, यहाँ पर इंटरनेशनल भी नहीं होगा, यहाँ पर जो है इंटरनेट होगा, इंटरनेट प्रोटोकॉल। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी आइए पूरा देख लेते हैं, transmission control protocol, internet protocol. तो आपका जो विकल्प आपका ये वाला सही हो जाएगा। यहाँ पर ट्रांसफर गलत होगा, ट्रांसमिशन होता है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल टीसीपी का फुल फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। अच्छा जहाज चौराहे पे चलता तीन से सात, चलिए अच्छी बात है। चलिए इसके बाद आ जाते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है अर्पानेट का फुल फॉर्म क्या होगा। अर्पानेट भी आपको जानना चाहिए, अर्पानेट मैंने बताया था इंटरनेट के विकास का जो आज चरण है वो अर्पानेट ही है। तो अर्पानेट की जो शुरुआत होती है उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था। अगर मैं बात करूं अर्पानेट का फुल फॉर्म क्या होगा तो इसका जवाब हो जाएगा advance research project agency network हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अमेरिकन गलत है, यहाँ पर अमेरिकन गलत हो जाएगा, अमेरिकन गलत हो जाएगा क्योंकि एडवांस्ड होता है, advance research project agency network यानी सी विकल्प सही हो जाएगा। यहाँ पर एक्टिविटी भी गलत हो जाएगा। तो मैंने आपको जब पढ़ाया था तो अर्पानेट से ही शुरुआत किया था इंटरनेट की ना, इंटरनेट के विकास का जो चरण आज बना था वो अर्पानेट ही था, advance research project agency network, जो अमेरिका के सैन्य विभाग के द्वारा, यानी आप समझ सकते हैं सैन्य व्यवस्था के लिए इसको बनाया गया था। तो यहाँ पर जो इसका विकल्प हो जाएगा, विकल्प आपका क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ और इसका जवाब आप लोग देंगे। जवाब इसका दीजिए क्या हो जाएगा, गूगल क्रोम एक है। गूगल क्रोम की अगर मैं बात करूं, पहला यहाँ पे मोबाइल फोन है, इंटरनेट सेवा प्रदाता है, सोशल मीडिया साइट है या ब्राउजर है। तो यहाँ पर इसका जवाब देंगे क्या हो जाएगा, इसका जवाब दीजिएगा गूगल क्रोम क्या है। गूगल क्रोम आपको यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा, गूगल क्रोम क्या है, यहाँ पे देखिए गूगल क्रोम यही आपका है, जो आइकन यहाँ पे दिख रहा है यही गूगल क्रोम है। तो गूगल क्रोम क्या है बताइए, आप लोग कमेंट करके बताएंगे गूगल क्रोम के बारे में। गूगल क्रोम क्या है, तो इसका जवाब हो जाएगा वेब ब्राउजर है। क्या भैया, वेब ब्राउजर है। और मैंने आपको वेब ब्राउजर पूरा पढ़ाया था ना, वेब ब्राउजर पूरा पढ़ाया था।
चलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, गूगल क्रोम आपका जो ब्राउजर है आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो आई यहाँ पर इसको वेब ब्राउजर भी कहीं अगर लिखा है तो भी सही हो जाएगा, वेब ब्राउजर, वेब ब्राउजर। अब वेब ब्राउजर के एग्जाम्पल की अगर मैं बात करूं तो बहुत सारे वेब ब्राउजर हैं, मैंने कुछ तो बताया भी था। गूगल है, सॉरी गूगल तो सर्च इंजन है, गूगल क्रोम है, गूगल क्रोम, गूगल क्रोम क्या है, वेब ब्राउजर है, यूसी ब्राउजर है, एप्पल सफारी है, सफारी, सफारी भी क्या हो जाएगा, ये भी आपका हो जाएगा। उसके बाद मैंने आपको ओपेरा बताया था, ओपेरा मिनी बताया था, Opera mini, Microsoft Edge, Microsoft Edge, Microsoft Edge भी क्या है, माइक्रोसॉफ्ट एज वैसे इसमें तो दिया है, देखिए यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एज यही है, यहाँ पे जो आइकन आपको दिख रहा है यही माइक्रोसॉफ्ट एज है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप ध्यान देंगे, डॉट डॉट मैं ईटीसी कर दे रहा हूँ, वैसे आप गूगल करके देख दिखा सकता हूँ यहाँ पे ब्राउजर को। तो हालांकि हालांकि छोड़िए जाने, मैंने इसको पूरा पढ़ाया है ना, आप देखेंगे पूरा जो पिछला वीडियो है वहाँ पर इंटरनेट को देखिएगा स्टार्टिंग से, तो वहाँ पर सारी वीडियो सारी चीज़ें मैंने ब्राउजर के बारे में, सर्च इंजन के बारे में और इंटरनेट को कैसे चलाते हैं, मोजिला फायरफॉक्स भी होता है, बिल्कुल सही आपने जवाब दिया है सरोज, सचिन सरोज जी। तो आज के लिए मैं बस इतना ही करता हूँ, कल मैं नेटवर्किंग पढ़ाऊंगा, नेटवर्किंग के बाद ईमेल पढ़ाऊंगा, और ईमेल से क्वेश्चन पूछा जाता है तो ईमेल को मैं शायद एक से दो क्लास में ईमेल को भी खत्म कर दूंगा, ठीक है। यहाँ पर कह रही हैं सर कंप्यूटर जो है फुल पढ़ाएंगे या पेड ज्वाइन करना होगा? अगर आप पेड ज्वाइन करते हैं तो बिल्कुल पेड भी कर सकते हैं, बहुत ही कम पैसे में जो है नाइन्टी नाइन रुपये में जो है कोर्स ऐप पर अवेलेबल है, ले सकते हैं। नहीं तो बाकी जैसे चल रहा है ऐसे यहाँ पर ऐप यूट्यूब पर भी चलेगा, ठीक है। तो आज के लिए मैं बस इतना ही करता हूँ, मिलता हूँ कल की क्लास में, सभी को जय हिंद।